गैंगस्टर एक्ट में माफिया डॉन mukhtar ansari को 10 साल की सजा हुई, इसके साथ ही 5 लाख रुपए का जुर्माना हुआ है। krishnanand rai हत्याकांड को चूंकि आधार बनाकर ये गैंगस्टर एक्ट लगाया गया था, लिहाजा कृष्णानंद, krishnanand rai का जो परिवार है वो हमारे साथ है। पीयूष जी, ये बताइए कि 18 साल का इंतजार था, आप लोग लगातार लड़ाई लड़ते आ रहे थे, हालांकि सीबीआई कोर्ट से तो वो बरी हो गया था, एक झटका आप लोग को लगा था, लेकिन आज आप लोग का इंसाफ ऐसा लगता है कि पूरा हुआ।
जी बिल्कुल, और इसमें केवल मेरे पिताजी का ही मुकदमा नहीं था, इसमें रुंगटा, नंदकिशोर रुंगटा जी का भी मामला था जिस पे गैंगस्टर चार्ट तैयार की गई थी। और मेरा मानना है कि देखिए, ये साफ, ये दोनों केस के फैसले, आपने अभी जैसे सीबीआई कोर्ट का बताया कि उसमें बरी हो गया था और आज कैसे उसको सजा मिली है गैंगस्टर एक्ट में, तो ये उस समय देखिए सरकारों के अंतर का फैसला है, उनके दृढ़ इच्छा शक्ति के अंतर का है। उस समय अखिलेश का सरकार था जब हमारे पिताजी के केस में गवाही हुआ करती थी, गवाहों को धमकाना डराना, उनकी हत्या तक हो गई। और आज वही सरकार है, सरकार व्यक्ति बस बदला है जिसकी इच्छा शक्ति इन माफियाओं के खिलाफ प्रबल है कि जीरो टॉलरेंस की नीति है अपराध के खिलाफ, और इनको या तो जेल में रहना होगा या तो जमीन छोड़ के हटना होगा। ऐसे ही पूजनीय महाराज जी ने, और मैं न्यायपालिका का आभार व्यक्त करता हूं कि जो शिखा हमारे पिताजी की काटी गई थी उस समय हत्या के दौरान, वो शिखा एक व्यक्ति की नहीं थी, वो एक समाज की थी, वो एक विचारधारा थी। आज वही शिखा मेरे सर पे है, उसका मान बढ़ाते हुए मैं न्यायपालिका का आभार व्यक्त करता हूं, मैं पूजनीय महाराज जी का आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मेरे ऊपर की शिखा का मान बढ़ाया, और मैं और मेरी माता जी जीवन भर उनके आभारी रहेंगे।
क्या लगता है कि जिस तरीके से हमने देखा कि प्रयागराज में अतीक का जो चैप्टर था वो क्लोज हो गया, अब यहाँ पर भी कुछ उसी दिशा में महाराज जी ने कदम बढ़ाया है क्या कि क्योंकि पूर्वांचल में एक वक्त था जब अंसारी परिवार का दबदबा था, आप ही के परिवार नहीं बल्कि कई ऐसे परिवार थे जो उसकी दबंगी के शिकार हुए थे।
देखिए, मैं पूजनीय महाराज जी का, देखिए जब मामला न्यायपालिका में सबजुडिस होता है तो आपको एक ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत होती है जो आपके मनोबल को बढ़ा के रखे, जो आप कोर्ट में जाएं और बे, बेहिचक जाके बिना निडरता से अपनी गवाही कर सके, जो कि पूजनीय महाराज जी के नेतृत्व में हमें प्राप्त हुआ। इससे पहले जब भी सपा की सरकारें रहीं, पुलिस उल्टे आके हम लोग को धमकाती थी कि गवाही करोगे तो दिक्कत हो जाएगी। आज वही व्यवस्था लागू है। पूजनीय महाराज जी ने अपना हाथ मेरे सर पर रखा है और कहा है कि जाओ बेटा, अपने पिता का बदला अपने न्यायिक व्यवस्था से जो भी है उसको लो और तुम कोर्ट में अपनी गवाही करो। और मेरा मानना है कि मेरे पिता, बड़े पिताजी जो अभी दिवंगत हो गए, उन्होंने अपनी गवाही दी और आज उसका नतीजा हम सबके सामने है।
क्या लगता है कि मूल मुकदमे में भले ही वो बरी हो गया हो, लेकिन क्या फिर से उस मूल मुकदमे को क्या चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में आप लोग देने जा रहे हैं या सीबीआई देने जा रही है?
नहीं नहीं, मैं जब वो फैसला आया था 19 जुलाई को, तब अगस्त सितंबर में ही सीबीआई द्वारा वो उसका चैलेंज किया जा चुका है हाई कोर्ट नई दिल्ली में, और वो भी अब हियरिंग पे आने वाला है। और मैं आपको बता सकता हूं कि हम लोग इनके आखिरी दम तक पीछा नहीं छोड़ने वाले हैं। मैं और मेरी माता जी, मैंने बताया ना कि आज जो मनोबल बढ़ा है न्यायपालिका के व्यवस्था से और पूजनीय महाराज जी के आशीर्वाद से, वो लड़ाई अंतिम दम तक, जब तक ये लोग पृथ्वी पे हैं तब तक चलती रहेगी।
एक अंतिम क्वेश्चन, पिछली बार हमने देखा था कि जो गवाह थे वो बार बार पलट जा रहे थे, लेकिन अब हालात बदले हैं तो क्या लगता है कि जो नतीजा होगा वो भी बदलेगा? मूल मुकदमे की मैं बात कर रहा हूँ।
बदला है मूल मुकदमे में। देखिए, एक चीज समझिए, एक जब सरकार की मानसिकता अपराधियों के खिलाफ होती है, उनका ये एक नीति बनी होती है कि अपराधी चाहे वो किसी भी जात, धर्म और मजहब का हो, उसके खिलाफ ये फैसला होगा और वो अगर अपराधी होगा न्यायिक मामले में तो उसके खिलाफ जो भी व्यक्ति होंगे उनको संरक्षण मिलेगी। तो यही अंतर है। सपा सरकार में न गवाहों को सुरक्षा मिलती थी, न वादियों को सुरक्षा मिलती थी। जब से पूजनीय महाराज जी आए, उन्होंने एक व्यवस्था लागू किया कि जो भी गवाह होंगे उनकी सुरक्षा मुहैया होगी, वो निडरता से जाएं, कोर्ट में अपनी गवाही करें और जो न्यायपालिका का फैसला होगा उसको सबका सम्मान है।
तो ये थे piyushrai, जो कि krishnanand rai के बेटे भी हैं। उनका साफ तौर पे कहना है कि जो 18 सालों का जो एक लंबा इंतजार था इंसाफ के लिए, वो आज पूरा हुआ है। गाजीपुर से अधिकेश के साथ आशुतोष सिंह, Times Now, Navbharat.